अगर आपने अभी तक दा रेवल्यूशन न्यूस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरन सब्सक्राइब बटन पर प्लिक करें और साथ में बेल आइकेन भी प्रेस करें इस तक जो भी खबर देखिए इस लिहाज से देखिए कि चुनाओं होने वाले आप कह रहे होंगे परदा कहां आया सब कुस तो पार दर्शी हो चला है लेकिन आइए परदे के इस पार और उस पार खड़े होकर जरा इस सच को देख लीजिए कल तक क्या थे आज क्या हो गए मसला FDI का है विदेशियों की सरकार विदेशियों के द्वारा विदेशियों के लिए और ये बीजेपी नेता प्रकास जावडेकर का रक्षा टेलिकॉम छित्र में FDI के विरोध में किया गया 2013 का ट्विट है और अब 7 मार्श 2013 में रामलीला मैदान में खुदरा छित्र में विदेशी निवेश का विरोध करते हुए मौजूदा वक्त के वित्तमंत्री अरुन्जेटली ने तब क्या क्या कहा इसे भी सुन लीजिए कि और दुनिया भर का अनुबव है कि जहां जहां अंतर राश्ट्रिय रीटेल आया है छोटे वैपारियों के उपर उसका असर पहुचा है ये कहना कि छोटे वैपारी पे असर नहीं पहुचेगा ये आर्थिक आधार पे अपने आप गलप है तो क्या सत्ता में आने के लिए जनता की बाते कही जाती है क्योंकि एफडियाई का विरोध करने वाली विपक्ष की बीजेपी सत्ता में आते ही कैसे कॉंग्रेसी हो गई ये आज फिर समझ में आया आम बजट से ठीक पहले बुदवार को यानि आज ही सरकार ने अफडियाई को लेकर कई बड़े फाइसले की है एर इंडिया में 49 फिजदी अफडियाई के प्रस्ताओं को मंजूरी दी कंस्ट्रक्शन छेतर में 100 फिजदी अफडियाई को मंजूरी दी हाला कि सरकार ने 2014 में ही सिंगल ब्राउंड रिटेल में 100 फिजदी FDI को मंजूरी दी थी हाला कि इसके लिए सरकार से मंजूरी लेनी होती थी लेकिन आटोमेटिक रूट का मतलब साफ है 100 फिजदी FDI होगी अब विदेशी कमपनियों को क्लिरंस की प्रोसेस से नहीं गुजरना होगा जाहिर है खुद्रा वेपारी सरकार के फैसले से हैरान है परिशान है विरोध कर रहे है तेगर जिस तरह के सरकार ने सिंगल ब्रेंड रिटेल में 100% FDI की जो अनुमती दिये पर विरोध के स्वर जो भी हो सत्ता इस देश में किसी की भी हो अगर वेकलपिक अकनॉमी की समझ सत्ता सरकार को नहीं स्वदेशी या देशी काउर्प्रेट वेपारियों पर भरोसा नहीं तो विश बैंक और IMF की ठोरी पर ही चलना होगा पहले कॉंग्रेस चल रही थी अब बीजेपी चल पड़ी है फिर 23 जन्वरी को दावोस में मोदी एंट टीम को दुनिया की जानी मानी कंपनियों के साथ बैठक करनी है जा मोदी विदेशी कंपनियों को देश में निवेश का नियोता देंगे और बिना किसी रुकावट के विदेशी कंपनियों कैसे भारत में निवेश कर सकती है उसे पारदर्शी दिखलाने की भी जर्रत होगी यानि सवाल विदेशी निवेश का नहीं FDI पर निती का है क्योंकि रक्षा छेतर से लेकर टेलिकॉम और अब रिटेल छेतर तक में BJP FDI के मुद्दे पर यूटर ले चुकी है कॉंग्रेस जो भी कहें पर अब मोदी सरकार को भी लगने लगा है कॉंग्रेस भी यही करती थी तो FDI राजनेतिक मुद्दा रहा नहीं और रोजगार पैदा तभी होंगे जब हर छेतर में विदेशी निवेश होगा लेकिन इस आसरे जो असर देश के छोटे मजोले वेपारी कार खाना चलाने वाले और किसानों पर पड़ेगा उससे सरकार बेफिक्र है या कहें बाजारों पर टिकी एकनॉमी के सामने इस दोर में कोई दूसरा रास्ता बची नहीं रहा इसलिए अब संग परिवार के वो संगठन भी खामोशों चले हैं जो कल तक FDI का विरोध करते थे हो सकता है उन्हें चुप करा दिया गया हो लेकिन एक वक्त किसानों के दर्द को समझने वाले मौझूदा वित्तमंत्री अरुजेटली भी क्या कहा करते थे इसे जरा सुन लीजी करिदध बहुत दुकांदार होते हैं तो किसान के भी अधिकार में होता इक सको अपना समान बेचेगा लेकिन अगर साथ सत्तर फीसदी वैपार दोटीन कंपनियों के हाथ में चला जाता है तो किसान के पास भी चैन करने का अधिकार नहीं होता दर्द तो है अनत पटेल की ये रिपोर्ट थी लेकिन इस दर्द को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले विपक्ष में थे तब क्या कहते हैं अब क्या कहते हैं एक दो नहीं दर्जनों मुद्दे हैं जर्द देखिए सिर्फ FDI पर ही यूटर नहीं लिया यूटर्ण की फरिस्त लंबी है ब्लैक मनी GST अधार काट मंदरेगा गुमी अदला बदली सौदा विमुद्री करण रेल किराया हर मुद्दे पर विपक्ष में कुछ और सत्ता में कुछ का संकट है याद कीजिए GST का विरोध किसी और ने नहीं बल्कि खुद प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात के सीम रहते हुए किया लेकिन अब सरकार की सबसे बड़ी उपलब्दी ही GST है गुड्स और सर्विसिस टेक्स GST के माद्यम से हमने देश में सेकडो टेस का जाल खतम किया है अधार काड़ शुरू से बीजेपी के हिट लिस्ट में रहा अधार काड़ को बंद किया जाएगा मोदी ने अधार काड़ के खिलाफ ट्विट किये लेकिन आज अधार काड़ हर सरकारी योजना के लिए अनिवार है और आलम यह किसी भी सरकारी सुविधा का लाब बिना अधार काट के लेना ही मुम्किन नहीं यही हाल मंदरेगा योजना का संसद में ही मोदी ने मंदरेगा को यूपिय की विफलता का इसमारक कहा सत्ता में तुरत आने के बाद लेकिन बाद में बदल गए खूब ज़्यादा पैसे छोग दिये क्योंकि सरकार को लगा इसी योजना के आसरे जमीन पर गरीबों को रोजगार दिया जा सकता है मद्गरातरी यानी आठ नवंबर 2016 और फिर ब्लैक मनी यानी कालाधन सरकार ने कितने यूटरन लिये हर किसी को याद है 15 लाग खाते में आने की बाद से लेकर 100 दिन में कालाधन वापस लाने जैसे वादे कोरे चुनावी सावित हुए चुनाओं से पहले कालाधन धारकों का नाम बताने का ऐलान जम कर किया गया लेकिन सत्ता में आने के बाद आज तक कालाधन धारकों का नाम सामने आया नहीं बीजेपी विपक्ष में थी तो बंगलादेश के साथ स्वैपिंग जमीन के सौधे का जम कर विरोध किया करती थी लेकिन बाद में सरकार ने इसी पर सौमझोता इसी अधार पर कर लिया और अपनी फीट जम कट होगी फ्रेल किराय को लेकर चुनाओं के दौरान बीजेपी ने हर वक्त सरकार को उस वक्त की कट घरे में खड़ा किया लेकिन बीते तीन बरस में किराया पढ़ता ही चला गया और तो और आधुन एक्तम तकनीक तक लगा दी गई कि जब टिकट जिस स्थिती में ली जाएगा किराया खुद बढ़ा हुआ दिखाई देगा और जिस नोटबंदी को लेकर प्रधानमंतुरी अपीट ठोकते रहे उस नोटबंदी की एक जलक यूपिये ने भी दिखाने की कोशिश की थी 2005 के पहले जारी किये गए मुद्रा नोटों को वापस लेने का प्रस्ताव किया तो बीजेपी ने क्या क्या कहा ज़रा सुन लीजिए नई पॉलिसी लाई गई है जिसमें 2005 से पहले के नोटों को करंसी नोटों को विड्रॉ करने का विशे आज की सरकार लेकर आई है कही ना कहीं ये विशे जो बहुत बड़ा मुद्दा है काले धन का उसको भ्रमित करने के लिए लाया गया है क्योंकि इस से एक तरफ किसान है दूसरी तरफ कॉर्परेट है बीच में एक नौमी है आईए इस पर दे क्यार पर देख लिया जाए सडक पर किसान और फसल भी सडक पर ये दोनों तस्वीरे मौजूदा हिंदुस्तान का ऐसा सच जो सच कमोवेश हर रज के किसानों की हकीकत बन चुकी है राजस्थान पंजाब 36 गड़ तीन तस्वीरे इस स्क्रीन पर ये देखे जरा सिलसलेवार तरीके से समझने की कोशिश की थी राजस्थान के वीका नेर और पाली में मौफली किसान सडक पर उतरा है क्योंकि फसल की कीमत मिल नहीं रहे मौफली मंडी में है खरिदार कोई है नहीं तुलाई हो नहीं पा रहे हम हो चाते हैं कि हमारी वो मौफली जो गेट के अंदर पड़ी है गेट पास कटे हुए है वो पूरी मौफली तुलाई की जाए तो 36 गड़ के किसान इसलिए सडक परकों की करज माफी चाहिए फसल बोनस नहीं मिल पा रहा हूरा जस्तु सहिता के पेच अलग तो ऐसे में इसे मिल लीजिए यह है पंजाब के संगरूर के किसान जस्वीर सिंग सरकार ने 2-2 लाक रुपे की करज माफी का एलान कर अपनी पीट ठोक लिया लेकिन जस्वीर सिंग को फकत 5 रुपे करज माफी हुई है जी ठीक सुना आपने 5 रुपे जस्वीर पर 65-30 रुपे का करज है लेकिन माफ हुआ मेच 5 रुपया और जस्वीर एकलौते किसान नहीं कुछ किसानों को साथ रुपए तो कुछ को एक सो दो सो रुपए तो किसानों के लिए बैंक रहात देने को तैयार नहीं और कॉर्पेट के लिए बैंक से रहात के रास्ते खुद सरकार ही बना रही है तो ऐसे में जराइस सच को भी देख लीजिए मार्च 2017 तक बैंकिंग सेक्टर पर कुल NPA 7,28,500 करोड था जिसमें से फार्म सेक्टर यानि खेती पर महज 6,200 करोड तो इंडस्ट्री और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पर NPA 5,59,500 करोड था यूं मौजूदा वक्त में कुल NPA 9,00,000 करोड पार कर चुका है पर मसला ये नहीं कि NPA लगातार बढ़ क्यों रहा है सवाल तो यह है कि किसान को रहा तैंक या सरकार की प्रात्मिक्ता में फिट बैटते नहीं नहीं हमारे जो एरपोर्ट हैं आज के दिन में परदेश के कॉर्पेट का सच तो यह है कि एक तरफ करजदार कॉर्पेट बैंक का करज वापस कर नहीं रहे दूसरी तरफ दुनिया के बाजार में भारतिय कॉर्पेट खुप डॉलर लगा रहे है मसलन भारतिय कॉर्पेट कंपणियों ने सितंबर 2017 में 2654.45 मिलियन डॉलर लगाया यानि तक्रीबन 16960 कोड रुपे विश्वाजार में भारतियों की कंपणियों ने लगा दिये इसी तरह अक्टूबर 2017 में 1350.93 मिलियन डॉलर लगाये गए यानि तक्रीबन 8640 कोड रुपे विश्वाजार में भारत के कॉर्पेट ने लगा दिये तो कैसे भारतिय कॉर्पेट अपना पैसा विदेशों में लगा रहा है और विदेशी निवेश को लेकर प्रधान मंत्री अपनी पीट ठोक रहे हैं पहले जराई से सुन लीजिए तो प्रधान मंत्री के मताबिक 2016-17 में भारतिय कंपनियों ने विदेश में निवेश किया तो आखरी सवाल यही है देश के कॉर्पेट, देश की कंपनिया, देश का किसान और देश के बैंक खुद को लेकर इतने अंतरविरोध में क्यों फसे हुए हैं और विदेशी निवेश से लेकर FDI के मद्यनजर भारत दुनिया को क्यों देख रहा है, खुद अपने देश को क्यों नहीं देखता और ऐसे में एक तस्वीर हम आपको दिखलाते हैं कितना पैसा बाहर गया भारत से पैसा हर महीने जिस रूप में जा रहा है उसकी तस्वीर आपके स्क्रीन पर उभरती चली जा रही है ज़र आद देखने की कोशिश कीजिए एक लाख उन्चालिस सजार करोड से चादा की रकम तो आज वक्त नहीं तो गाना नहीं, दस्तक में इतना ही